हे, स्वागत है आपका। मैं Rupesh Kumar Roy और आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज Admission of a Partner का शॉर्ट क्वेश्चन विथ answer करेंगे। कभी-कभी होता है ना, आप लोग डाउट्स बोलते हैं कि सर क्वेश्चन आपने लिख के दे दिया, सॉल्यूशन भी कर दिया, लेकिन हमको समझ में नहीं आ रहा। आज वो सब क्लियर कर देंगे, क्वेश्चन भी बताएंगे, आंसर भी बताएंगे। शुरू करते हैं। What is the mean by admission of a new partner? Admission of a new partner से क्या समझते हैं आप? Admission of a new partner मतलब क्या? साफ साफ समझ में आ रहा है। अगर कोई नया आदमी एग्जिस्टिंग बिजनेस में आ रहा है तो एडमिशन है। When a new person come and partners in a firm, जब भी कोई नया पार्टनर्स किसी फर्म में आ रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? Admission of a new partner. याद करो बचपन में जब हम लोग स्कूल में होते थे तो क्लास में कोई एक नया बच्चा आता था तो उससे पूछते थे ना, new admission, hey new admission, new admission. That is the same case. Admission of a partner. Old partner come to an end and new partners comes into an existence. पुराने पार्टनर के साथ में एक नया पार्टनर भी आता है जिसको हम लोग admission of a new partner बोलते हैं। What can a new partner be admitted? एक नया पार्टनर कैसे आ सकता है? अब यहाँ पे स्कूल वाली बातें आपकी नहीं चलेगी। यहाँ पे होता क्या है कि जितने भी पार्टनर्स है सभी के कंसेंट चाहिए, जितने भी पार्टनर्स है सभी के कंसेंट चाहिए, मतलब सभी एग्री होनी चाहिए कि वो पार्टनर हमारे पार्टनरशिप बिजनेस में आए। क्या आपके स्कूल में ऐसा होता था? आपसे किसी से, आपसे पूछ के किसी का एडमिशन लिया जाता था? नहीं ना। ये लाइफ है, रियल लाइफ, यहाँ पे पूछ के किया जाता। New partner must agree to term and condition impose by the old partner. पुराने पार्टनर के जो टर्म एंड कंडीशन होते हैं उन सबको मानना होता है। जैसे सिलेबस से हट के एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे कोई एक नई नवेली दुल्हन का शादी होता है, वो अपने ससुराल में जाती है तो क्या होता है, उसके सास के भी टर्म एंड कंडीशन सुनने होते हैं, ससुर के भी, ननद के भी, मतलब फैमिली मेम्बर में जितने लोग होते हैं सबकी बातों को उसको सुन करके एग्री होना पड़ता है। कोई बोलता है हम ये नहीं खाएंगे, हम वो खाएंगे, हम ये नहीं खाएंगे तो हम वो खाएंगे, और सबके लिए सबको खुश करना होता है, सबके लिए कुछ ना कुछ बना करके देना होता है। तो यहाँ पर भी एडमिशन ऑफ न्यू पार्टनर तभी होता है जब सब राजी हैं तब, और दूसरी बात कि सबके टर्म एंड कंडीशन फुलफिल होने चाहिए तब।
From the date of admission the new partner co-owner of asset and liability of the firm as per the agreement. Agreement के हिसाब से जब न्यू पार्टनर आ जाता है बिजनेस में तो को ऑनर उसका हो जाता है। को ऑनर मतलब आपके पास जितना एसेट है और जितना लाइबिलिटी है सब में हमारा भी हिस्सा है। अब हिस्सा कैसे निकालते हैं उसको हम लोग बोलते हैं change in profit sharing ratio, जो हम आपको सम्स और सॉल्यूशन दोनों बताएंगे। यहाँ पे change in profit sharing ratio के करीबन दस पंद्रह सवाल आपके लिए हमने दिए हैं, फोर्टीन क्वेश्चन है, सॉल्यूशन नहीं है, हम आपको नेक्स्ट वीडियो में सॉल्यूशन भी करके दे देंगे। Change in profit sharing ratio के ऊपर में वीडियो चाहिए या और सॉल्यूशन चाहिए या फिर और भी कुछ चाहिए, आप हमें कमेंट्स में बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपका दोस्त ही हूँ। State any reason, any two reason, sorry any two reason for admitting of new partner. कोई ऐसा दो कारण तो बताओ कि पार्टनर को हम लोग एडमिट क्यों करते हैं। पहला रीजन है इंक्रीज इन द कैपिटल, हमारे पास कैपिटल बढ़ेगा, और दूसरा रीजन है कि बिजनेस बढ़ेगा। जब कैपिटल बढ़ेगा तो बिजनेस एक्सपेंड करेंगे, क्योंकि आज की दुनिया पैसों पे टिकी होती है और जब तक बिजनेस में पैसा नहीं आएगा बिजनेस एक्सपेंड होने का क्या सवाल है। What is the new profit sharing ratio in case of admission of a partner. Admission of a partner में न्यू प्रॉफिट रेशियो जो होता है क्या होता है? न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होता है जो इंक्लूडिंग नए पार्टनर और पुराने पार्टनर को फ्यूचर में प्रॉफिट या फिर लॉस का कितना हिस्सा लेना या फिर देना होगा, उसको बोलते हैं new profit sharing ratio. What is the sacrificing ratio. Sacrificing ratio क्या होता है? जो पुराने पार्टनर नए पार्टनर को अपना हिस्सा देते हैं, पुराने पार्टनर अपने हिस्से में से नए पार्टनर को देते हैं, उसको बोलते हैं सेक्रीफाइसिंग रेशियो। जैसे हम लोग भी कभी किसी के लिए कुछ सेक्रीफाइस करते हैं या नहीं करते हैं? ऑफकोर्स हर कोई करता है। याद करो जब आपकी बी बी एफ या जी एफ रात को दो बजे कॉल करते हैं तो आप अपना नींद सेक्रीफाइस करते हो या नहीं करते हो? वैसे ही यहाँ पर भी admission of a new partner में पुराने पार्टनर अपने नए पार्टनर को, सहपाठी को, को पार्टनर को अपना हिस्सा शेयर करते हैं। वो भी कुछ ना कुछ तो देते ही हैं, आखिर हम सेक्रीफाइस क्यों करें? आपको बेनिफिट है तब कर रहे हैं। What is the revaluation account. Revaluation account क्या है? एक टेम्प्रोरी अकाउंट प्रिपेयर होता है जहां पर एसेट और लाइबिलिटी का रिवैल्यू किया जाता है।
रीअसेस्ट किया जाता है। एसेट और लाइबिलिटी की एसेट्स की रीवैल्यूएशन होती है और लाइबिलिटी की रीअसेस्ट होती है कि हमारे पास जो एसेट है उसका दाम बढ़ा है या घटा है और जो लाइबिलिटी है वो और हमें कितना चुकाना है, क्या लाइबिलिटी इंक्रीज किया या फिर डिक्रीज किया, ये सब पता करने के लिए हम लोग रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं। और इसी रिवैल्यूएशन अकाउंट में जो प्रॉफिट या लॉस आता है उसको हम लोग कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं। ये रिवैल्यूएशन अकाउंट एडमिशन और रिटायरमेंट के टाइम में, डेथ, रिटायरमेंट और डेथ के टाइम में बनाया जाता है। डिजोल्यूशन के समय में रिवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बनाया जाता है, वहाँ पे रियलाइजेशन अकाउंट बनाया जाता है। बताएंगे, टेंशन नहीं लेने का। What is the meaning of word revaluation in partnership account? Word revaluation of asset and reassessment of liability in the partnership और रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। यहाँ पे पार्टनरशिप को रिकॉन्स्टिट्यूशन क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहाँ पे कभी पार्टनर आता है तो कभी जाता है, कभी हमेशा के लिए जाता है तो कभी, समझ रहे हैं ना, मतलब टपक जाता है, इसीलिए रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप भी बोलते हैं। यहाँ पे रिवैल्यूएशन का मतलब है कि एसेट को रिवैल्यू किया जाएगा और लाइबिलिटी को रीअसेसमेंट किया जाएगा। ठीक है। Question number eight, when do you prepare revaluation account? Revaluation account हम लोग कब बनाते हैं? एडमिशन के टाइम में, रिटायरमेंट के टाइम में, डेथ के टाइम में, या फिर change in profit sharing ratio के टाइम में। ठीक है। Why is necessary to revalue asset and liability of a firm in case of admission of a new partner? क्या ये ज़रूरी है कि नया पार्टनर आए तो उस समय रिवैल्यूएशन किया जाए? बिल्कुल ज़रूरी है। Asset are revalued, liability of a firm are reassessed at the time of admission of a new partner because the new partner should neither benefit or suffer business of losses. Business का जो लॉसेस है वो सफ़र ना करे। Change in the value of asset और liability as soon as date of the admission. Admission के टाइम कभी हमारे बिजनेस में एसेट कभी पुराना भी तो रहता है, नया भी तो एसेट आता है, मार्केट में उसका वैल्यू डाउन भी तो होता है, बढ़ता भी तो है, घटता भी तो है। तो इन सब का जो चोचला है वो नए पार्टनर को ना झेलना पड़े। ये भी हो सकता है हमें जो फ़ायदा मिलने वाला था वो भी शेयर करेगा, तो डर कहीं ना कहीं पुराने पार्टनर में होता है, इसीलिए हम लोग रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं। How do you close the revaluation account? हम लोग जो भी प्रॉफिट आता है उसको कैपिटल अकाउंट में डाल करके। Revaluation account is close by transferring the profit और loss on revaluation to the old partners capital account in their old ratio. पुराने रेशियो में पुराने पार्टनर को पुराना हिस्सा दे करके रिवैल्यूएशन को क्लोज कर दिया जाता है।
Why revaluation account is prepared? Revaluation account इसलिए बनाया जाता है ताकि increase and decrease in asset and liabilities को हम लोग देख सकें और उसको पार्टनर्स अकाउंट जो ओल्ड पार्टनर्स है उसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। जब लाइबिलिटी इंक्रीज करता है तो उसका एंट्री हम लोग क्या पास करते हैं, ये हम लोग का रिवैल्यूएशन अकाउंट है। लाइबिलिटी यहाँ पर लाइबिलिटी इंक्रीज करेगा तो उसका revaluation account debit to liability account, ठीक है। यहाँ पर टू साइड में हम लोग लाइबिलिटी बोल करके लिख देते हैं। लाइबिलिटी इंक्रीज करेगा तब और एसेट डिक्रीज करेगा तब, और यहाँ पे एसेट इंक्रीज करेगा तब और लाइबिलिटी डिक्रीज करेगा तब क्रेडिट हम लोग करते हैं, डेबिट में हम लोग उसको करेंगे। What is the entry pass to record an increase in the value of an asset? जब वैल्यू एसेट का वैल्यू जब इंक्रीज करता है तब क्या करते हैं, asset account debit to revaluation account, credit side में लिखेंगे बाई एसेट अकाउंट। पुराने पैसे को और नए पैसे से माइनस कर लेंगे, कितना बढ़ा है वो लिखेंगे पुराने। What is sacrificing ratio? When the new partner is admitted into the partnership for the certain share of profit and loss, combined share of old partners will be reduced. The ratio in which old partners are surrender to the new partner. Old ratio minus new ratio is equal to sacrificing ratio. पुराने पार्टनर नए पार्टनर को कुछ अपना हिस्सा शेयर देते हैं तो उसको हम लोग सेक्रीफाइसिंग बोलते हैं। गुडविल क्या है? Goodwill is the value of reputation, जो बिजनेस को ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा करके देता है। State any factor of determining goodwill, profit of firm और टर्नओवर ऑफ बिजनेस। गुडविल से बिजनेस का फर्म बढ़ेगा और टर्नओवर भी, टर्नओवर मतलब sales. Why is general reserve distributed among the old partners before the new partners is admitted? General reserve एक मिठाई की तरह होता है। आपके घर में कोई नया आदमी आने वाला है या आ रहा है तो क्या करेंगे आप, उसको पुरानी मिठाई देंगे? नहीं, क्योंकि आपका खुद का बनाया हुआ है तो खुद खाएंगे ना। तो जनरल रिजर्व खुद की मेहनत से बनाया हुआ एक रिजर्व है, पैसा है, जिसको हम लोग पुराने पार्टनर को उसके रेशियो में ही डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। What is hidden goodwill? Hidden goodwill question में नहीं दिया रहता है, ये कैपिटल में से निकालना पड़ता है। कैप क्वेश्चन में इसका कोई जिक्र नहीं रहता है। जैसे हम लोग जब बिजनेस एक्वायर करते हैं तो उसका एसेट जितना रहता है उससे ज़्यादा हम लोग पैसा देते हैं, सेम यहाँ पर भी रहता है। पूरा कैपिटल मान लो बीस हज़ार है और हम लोग को पच्चीस हज़ार पेमेंट करना पड़ रहा है, तो मतलब पाँच हज़ार रुपये क्या है, हिडन गुडविल। ठीक है, यहाँ पे इलस्ट्रेशन दिया हुआ है, आप पढ़ के समझ सकते हो, इससे कोई दिक्कत नहीं है।
अब नेक्स्ट जो पॉइंट है change in profit sharing ratio. जब भी पार्टनर आता है तो प्रॉफिट में चेंजेस आता है, उसको हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं चलो देखेंगे।